Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए हिंदी का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स UP jail warder और UP SI के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं UP jail warder का एग्ज़ाम नवंबर में है। अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है। सितंबर आपका लगभग ये समझ लीजिए बीस दिन बचे हुए हैं, और सितंबर के बाद अक्टूबर ले लीजिए और नवंबर में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। तो आपके पास अब बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, इसलिए मैं आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए थंबनेल इस प्रकार का डाल रहा हूँ ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट टेस्ट दें। और अगर आप इस वीडियो के दौरान कुछ भी सीखते हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को 500 लाइक तक ज़रूर पहुंचाइएगा, क्योंकि आपका एक लाइक से ही मुझे इतना मोटिवेशन मिलता है कि मैं आगे इनसे अच्छे और अच्छे इंटरेस्टिंग कोर्स आपको प्रोवाइड करवा सकूं। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, PDF आपको वहां पर मिल जाएंगी सारी। पहला क्वेश्चन, भाववाचक संज्ञा छांटिए। कौन सी भाववाचक संज्ञा है? गाय तो है नहीं है, ये जातिवाचक संज्ञा में आ जाएगा। हिमालय भी आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाएगा। दही भी नहीं है, तो करुणा ये भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग बताइए। उपसर्ग किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं। अनुवाद में कौन सा उपसर्ग है? तो अनुवाद में आपका अनुपसर्ग, अनुपसर्ग होगा कि अनुपसर्ग होगा, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर अनुपसर्ग होगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कई बच्चे दूसरा ऑप्शन लगाएंगे तो थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है, इसलिए मैंने आपको बता दिया अनुपसर्ग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्नलिखित में से देवनागरी, देवनागरी लिपि की कौन सी विशेषता नहीं है? यह ध्वनि के लिए प्रायः एक ही वर्ण चिन्ह है, ठीक है। जैसा उच्चारण वैसा लिखना बिल्कुल ठीक है। स्वर व्यंजन का वैज्ञानिक वर्गीकरण ठीक है। कुछ वर्णों का उच्चारण नहीं होता, ये गलत है। दूसरा ऑप्शन जो है ये इसकी विशेषता नहीं है देवनागरी लिपि की। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वाक्य में मोटा छपा शब्द विशेषण, विशेषण है, उसका भेद छांटिए। कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं, अब कुछ में कौन सा विशेषण है ये हमको बताना है। अब देखो कोई निश्चित संख्या तो है नहीं है, ठीक है ना, तो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से संज्ञा शब्द का चयन कीजिए, कौन सा संज्ञा शब्द है? किसी स्थान, व्यक्ति, जाति इसका बोध कराती है तो उसको संज्ञा कहते हैं। भूगोल ये एक सब्जेक्ट का नाम है, इसलिए ये संज्ञा है, ठीक है। भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? तो हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे जल्दी बताइए। तो भारतवर्ष में हिंदी को हम किस वर्ग में रखेंगे? तो हिंदी जो है वो एक राष्ट्रभाषा है, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो वह घर से बाहर गया और से कारक चिन्ह का यूज हो रहा अलग होने के लिए, तो यहाँ अपादान कारक होगा, और जुड़ने के लिए होता तो करण कारक। मत्सर शब्द का अनेकार्थी बताइए। मत्सर शब्द का अनेकार्थी, ठीक है ना। अच्छा, इस बात को ध्यान रखना, कई लोग यहाँ राजभाषा बोलेंगे, तो हिंदी को संविधान में राजभाषा का दर्जा दिया गया है, लेकिन अगर आप हिंदी को भारतवर्ष में रखेंगे तो वो राष्ट्रभाषा के रूप में रखेंगे, आप समझ रहे हैं? तो इस बात का थोड़ा ध्यान देना, नहीं तो कई बच्चे सोचने लगे ये आपने गलत बता दिया। तो मत्सर शब्द का अनेकार्थी, क्योंकि कल एक बच्चे ने कमेंट करा कि कृत प्रत्यय जो है वो 45 प्रकार के होते हैं, जबकि कृत प्रत्यय जो हैं वो 28 प्रकार के ही होते हैं, ठीक है। अब बेकार में आप लोग कमेंट कर रहे हैं और बच्चों को और डिस्टर्ब कर रहे हैं, ठीक है ना। तो पहले आप खुद जांच लें, अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट में पूछें, ठीक है ना। तो मत्सर शब्द का अनेकार्थी शब्द हो जाएगा आपका राग, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। सर्प मेघ हरिण किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो ये किस शब्द के? सारंग के अनेकार्थी हैं, पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित शब्द में कौन सा शब्द उदार का विलोम शब्द है? तो उदार का हमसे विलोम शब्द पूछा, तो उदार का विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका अनुदार, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुक्ल का विलोम शब्द है? तो कौन सा शब्द शुक्ल का विलोम शब्द है? कृष्ण। कृष्ण जो है ये शुक्ल का विलोम शब्द है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा शब्द अही का पर्यायवाची नहीं है? जल्दी बताओ, कौन सा शब्द अही का पर्यायवाची नहीं है? सरीसृप, ये अही का पर्यायवाची नहीं है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नैसर्गिक का पर्यायवाची बताइए, नैसर्गिक का सही पर्यायवाची क्या होगा? तो नैसर्गिक का सही पर्यायवाची क्या हो जाएगा? प्राकृतिक, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए, जल्दी बताओ, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द। तो आपका सही आंसर हो जाएगा हरियक सिपू, यानी कि दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताओ, अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द, तो संन्यासी गलत लिखा हुआ है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? द्वार, साय, गृहस्थी या पाँव, जल्दी बताओ, या इसको पाव पाव भी बोल सकते हैं आप। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, साय जो है ये साम का तत्सम है, तो थोड़ा ध्यान रखना। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द बताओ, कान, जीभ, मुख और दांत, तो आराम से पहचान सकते हैं। मुख ये मुंह का तत्सम है, ठीक है ना। बहुग शब्द का सही अर्थ क्या होगा? बहुग शब्द का सही अर्थ, तो इस शब्द का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो इस शब्द का सही अर्थ हो जाएगा जो बहुत जानकार हो, दूसरा ऑप्शन, पहला ऑप्शन करेक्ट।
जिसे किसी से लगाव ना हो, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? जिसे किसी से लगाव ना हो तो हम उसे क्या बोलेंगे? तो उसे बोलेंगे हम निर्लिप्त। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्य में कितने रस माने जाते हैं? जल्दी बताओ, काव्य में कितने रस माने जाते हैं? तो काव्य में रसों की संख्या है आपकी नौ। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ छंद आपको बताना है। सहज विलास हास, पिए की हुलास तजी, दुख के निवास प्रेम पास पारियत है। तो यहाँ पर कौन सा छंद है? तो यहाँ आपके बरवे छंद है। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। मातृभूमि सी मातृभू है, अन्य से तुलना नहीं। तो यहाँ पर कौन सा छंद है? तो यहाँ पर आपका गीत का छंद है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। इसमें आपको अलंकार बताना है ट्वेंटी एट में कौन सा अलंकार होगा। तो यहाँ पर आपका कौन सा अलंकार है? दृष्टांत अलंकार। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। माला फेरत युग भया फिरा न मन का फेर, कर का मन का डारी दे मन आ, मन का मन का फेर। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है? तो आप जान सकते हैं मन मन मन, एक शब्द की आवृत्ति एक या एक से अधिक बार आए तो वह यहाँ यमक अलंकार होता। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सोहत ओढ़े पीठ तट श्याम सलोने गात, मनहु नील मनी शैल पर आतप परियो प्रभात। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है? तो यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। ये वर्ड दिख रहा, मनहु मनहु मानो जनहु जानो, तो ये इस प्रकार के अगर शब्द आते तो वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता, ठीक है ना। बता दूंगा अलंकार पहचानने की ट्रिक, ताकि आप लोगों का जो डाउट है वो क्लियर हो सके। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जब आपका पेपर बिल्कुल हो जाएगा, तो दस बारह वीडियो ऐसी बनाऊंगा टॉपिक वाइज, जहां से क्वेश्चंस में पेपर में क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, तो उस टाइम आपको याद भी रहेगा। अगर आप वीडियो भी देख लोगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है ना। निम्नलिखित प्रश्नों में से दी गई रच, रचनाओं के रचयिताओं के नाम बताइए। संस्कृति के चार अध्याय, ये क्वेश्चन यूपी पुलिस कांस्टेबल पूछा जा चुका है। तो संस्कृति के चार अध्याय ये रचना किसकी है? तो ये रामधारी सिंह दिनकर की है। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। आचरण की सभ्यता, ये किसकी रचना है? तो आचरण की सभ्यता, इस रचना के रचनाकार हैं सरदार पूर्ण सिंह। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चंस के निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? अंगूठे पर मारना यानी कि परवाह ना करना, ये अर्थ दिया हुआ है, इसका मुहावरे दिए, एक तरफ अर्थ दिया, तो ये ठीक है। कान काटना यानी कि मात करना, बिल्कुल ठीक है। नज़र करना यानी कि भेंट करना, नज़र पर चढ़ना यानी कि आंख बचाना, नहीं। चौथा ऑप्शन जो है वो आपका गलत सुमेलित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि जूतियों में दाल बांटना, मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो इस मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा लड़ाई झगड़ा हो जाना, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। ध्यान रखना इस बात को कि ये जो आपके मुहावरे दिए हुए हैं ना, तो ये अलग प्रकार के मुहावरे दिए हुए हैं।
इसका ये नहीं लगा देना अपमान करना, ठीक है, नीचा दिखाने का अर्थ होता है अपमान करना, तो यहाँ पर लड़ाई झगड़ा हो जाना चौथा ऑप्शन करेक्ट, नहीं तो कोई महापुरुष दूसरा ऑप्शन लगा दे। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है, जल्दी बताओ कौन सा वाक्य सही है, शुद्ध वाक्य आपको बताना है। श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से लौटे, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट है। कौन सा वाक्य शुद्ध है? यह आंखों से देखी घटना है, ये पहला ऑप्शन है। यह आंखों देखी घटना है, ये दूसरा ऑप्शन है, तो दूसरा ही ऑप्शन करेक्ट लग रहा है मुझे, तो ज़्यादा आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें भी वही शुद्ध वाक्य आपको बताना है, कौन सा वाक्य शुद्ध है। आपका शासन संबंधी कार्य अधिक विख्यातपूर्ण है, ये पहला है। आपको भूमि भवन वाहन का अभी अभिनव सुख की प्राप्ति होगी, गलत है, पहला दूसरा तो गलत ही दिख रहा। यह समाचार पूरे देश भर में तुरंत फैल गया, गलत। तो मैं कल कुछ हो जाए तो मैं कहीं का नहीं रहूँगा, ये ऑप्शंस आपका बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चंस, वही एक वाक्य को चार भागों में विभक्त किया हुआ है, जिस भाग में गलती है वही आपको बताना है। रात में एकाएक अचानक कमरे में धुआं उठा। अब देखो एकाएक भी आ गया, अचानक भी, जब अचानक आ रहा तो उसके पहले एकाएक का प्रयोग नहीं होगा, तो दूसरे ऑप्शंस में गलती है। उन दंपत्ति के बीच संबंध तनावपूर्ण चल रहे थे। देखो उन दंपत्ति, अब देखो उन दंपत्ति का मतलब ये है बहुत सारे दंपत्ति हों, दंपत्ति का मतलब ही होता है पति पत्नी, ठीक है, तो उन दंपत्ति नहीं आएगा, दंपत्ति के बीच संबंध तनावपूर्ण चल रहे थे, ठीक है, तो पहले ही भाग में यहाँ पर गलती है। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने कि पूछताछ पर पता चला कि यह यात्री पहले भी तीन बार भारत आ चुका है। तो आप लोग इस क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इसके किस पार्ट में गलती है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका हिंदी का टेस्ट 35 क्वेश्चंस का, बाकी तीन क्वेश्चंस जा रहे हैं आपके गद्यांश में, तो टोटल 38 नंबर का ही टेस्ट है। अब इसमें 35 में से आपके कितने नंबर आए आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अब जाग जाओ क्योंकि टाइम बहुत कम बचा हुआ है। अभी तो ठीक है, मैं भी आपसे बोल रहा था कि ठीक है टेस्ट देख लिया करो, लेकिन मैं तो लगातार आपको पढ़ा रहा हूँ, बाकी आपका काम है पढ़ना ना पढ़ना, ठीक है। जो लोग पढ़ेंगे सिलेक्शन ले जाएंगे, जो लोग नहीं पढ़ेंगे ऐसे ऊँट ऊँट के तरीके से ही मुंह उठाते फिरते रहोगे, समझ रहे। गलत ज़रूर बोल रहा, बुरा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन सत्य बात बोल रहा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।